मार्केट में बहुत ज्यादा इस फोन को लेके हल्ला मचाया जा रहा है भाई। ये है इन्फिनिक्स का Zero 30 5G। पिछले ऑलमोस्ट 20-22 दिनों से मेरे पास में है, लेकिन पिछले कुछ दिनों से तो मैंने इसके अंदर अपना प्राइमरी सिम कार्ड डाल के इसको एज अ प्राइमरी स्मार्टफोन बना के यूज किया है। I have to से भाई, I am really really impressed. But कुछ क्वेश्चनेबल चीजें भी हैं, सब डिस्कस करूंगा यहाँ पे। आपको रियल लाइफ मेरा एक्सपीरियंस शेयर करने वाला हूँ इस फोन के साथ में। So hey what's up guys, my name is Zaheer and this is the full review of this Infinix Zero 30 5G. So let's begin. So guys देखो, सबसे पहले Design की अगर बात करूं तो यहाँ पर ये फोन बहुत ज्यादा स्टैंड आउट करता है। पीछे के साइड में हल्का सा कर्व्ड है, आगे से भी पूरा कर्व्ड है, तो भाई हाथ में फर्स्ट ऑफ ऑल बहुत अच्छे से बैठता है। पीछे ये जो लेदर बैक है भाई, it looks very nice. And ये जो गोल्डनिश टाइप का ये इन लोग ने दिया है ना कैमरा मॉड्यूल, भाई चार चांद ऐड करता है। हालांकि कुछ ऐसे लोग भी हो सकते हैं जिनको ये Design थोड़ा सा ज्यादा फंकी लग सकता है, लेकिन अगर आप ऐसे इंसान हो जिनको थोड़ा सा फंकी Design, थोड़ा सा नए टाइप का Design अच्छा लगता है, तो भाई आपको पसंद आएगा। पूरा लेदर फील है, कोई हाथ में लेते ही मतलब उसको महंगा फील तो डेफिनेटली आता है, तो बहुत ही ज्यादा प्रीमियम फील देता है हाथ में, इन हैंड फील हो गया या फिर इवन जो लुक्स है उस मामले में भी। प्लस यहाँ पर जो जीरो की ब्रांडिंग है, it looks very nice, पूरा गोल्डनिश टाइप का ब्रांडिंग दिया हुआ है, मस्त लगता है। ऊपर के साइड में पावर्ड बाय इन्फिनिक्स लिखा हुआ है, वो उतना विजिबल नहीं रहता है यहाँ पर। टोटल मिला के जो Design है वो जबरदस्त है। बिल्ड क्वालिटी की बात करूँ तो वहां पर भी काफी बढ़िया है। जो वेट है वो सिर्फ 185 ग्राम है, तो आप जब इसको लेके घूमोगे, जेब में रखोगे या फिर इसको कंटिन्यूसली यूज करोगे तो आपके हाथ दुखेंगे नहीं भाई वजन से। तो ये चीज मेरे को काफी अच्छी लगी। लेकिन इसके पहले मैं फोल्ड 5 यूज कर रहा था, फोल्ड 5 से इस पे आने के बाद भाई मेरे हाथ को रिलीफ मिला है फॉर श्योर। काफी हल्का फोन है। साथ ही साथ में सिर्फ 7.9 मिलीमीटर की थिकनेस तो काफी थिन भी है, पतला भी है, उससे चलो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। आगे के साइड में गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन है, पीछे के साइड में ये लेदर है। इसमें एक ग्लास बैक वाला भी आता है जिसमें गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन है। सबको टोटल IP53 की प्रोटेक्शन मिलती है पूरे फोन को। हल्का फुल्का पानी का छींटा जाता भी है तो कोई दिक्कत है नहीं। और फोन काफी मजबूत है बिल्ड क्वालिटी वाइज, क्योंकि मैंने अभी गुप्ता जी का वीडियो भी देखा, उसके अंदर आईकू Z7 Pro का भी देखा था भाई, उसको बीच में से टूट गया था। ये वाला फोन काफी ज्यादा हद तक स्ट्रॉन्ग है, सर्वाइव किया था बिल्ड क्वालिटी के टेस्ट में। तो मेरे हिसाब से बेंड टेस्ट में जब सर्वाइव कर गया था तब बिल्ड क्वालिटी भाई सुपर्ब है। फ्रंट साइड में जो Display है ये काफी बड़ी है, 6.78 इंच की, काफी ब्राइट भी है। धूप में भी मैं लेके गया, मेरे को कहीं पे ऐसा शिकायत नहीं लगा कि भाई धूप ब्राइटनेस कम लग रही है या फिर ऐसा कुछ। 950 निट्स की ब्राइटनेस है। एंड ये एक 144Hz refresh rate display है, काफी ज्यादा स्मूथ है। बट सबसे बड़ी चीज ये एक AMOLED Display है भाई, बहुत अच्छा क्वालिटी का, मतलब कुछ ज्यादा ही अच्छे क्वालिटी का Display है। इस Display की वजह से इस फोन के अंदर चार चांद लगते हैं, पता नहीं क्या इन लोग ने किया है भाई। रेजोल्यूशन भी फुल एचडी वाली है, लेकिन उसके बावजूद भी it looks very very premium. जो उसका कलर्स है, जो सेचुरेशन है, वो आपको एकदम सैमसंग की वाइब देगा, इतना अच्छा क्वालिटी। ऑफकोर्स AMOLED है तो सैमसंग का ही Display है, लेकिन भाई ये एक प्रॉपर एकदम महंगा सा फोन का फील देता है, इतना अच्छी क्वालिटी का इसका Display है। जो कलर्स है वो इतने उठ के आते हैं, स्पेशली जब आप कंटेंट वगैरह देखो मजा आ जाएगा आपको। और ऐसे ही कंटेंट भी मत देखो तो ये इतना कलरफुल, इतना ब्राइट, इतना अच्छी क्वालिटी का Display है ना कि आपको मजा आएगा इसको इन जनरल ही देखने के अंदर। तो मेरे को ये चीज बहुत बढ़िया लगा इस फोन का, मतलब सुपर। Performance की जहां बात आती है, इसके अंदर Dimensity 8020 चिपसेट है, काफी पावरफुल है, छह नैनोमीटर बना हुआ। मैंने काफी सारे इसके बेंचमार्क भी कर रखे हैं। सात लाख का एन टू स्कोर निकालता है, मतलब ऑलमोस्ट एट सेवेंटी के लेवल की Performance है भाई इसके अंदर। यूएफएस थ्री पॉइंट वन स्टोरेज है। इसका मैंने स्पीड टेस्ट किया था iQOO Z seven pro Infinix GT के साथ में, सबसे ये जीतता है भाई, काफी फास्ट है Performance में, मस्त लगा मेरे को। जो डेली Performance आपको ऐप ओपन करना होगा, क्लोज करना होगा, आपको एकदम फास्ट एंड फ्लूइड फील होगा। क्योंकि मैं आपको बता रहा हूँ ना, मैं स्नैपड्रैगन एट जेन टू वाले फोन से इसमें आया हूँ और मेरे को ऐसा मेजर ड्रास्टिक डाउनग्रेड Performance में बिल्कुल भी देखने को मिला। लाइक साइड बाय साइड रख के देखूंगा तो समझ में आएगा, लेकिन Performance काफी अच्छा। बेसिकली आप कहोगे ना तो फ्लैगशिप लेवल या फ्लैगशिप से थोड़ा सा कम लेवल का Performance इसके अंदर मिलता है, काफी फास्ट है फोन। अगर Gaming की बात करूँ तो ये जो एट ज़ीरो टू ज़ीरो चिपसेट है ये काफी अच्छा है Gaming डिपार्टमेंट में भी। आराम से आप लोग सिक्सटी एफपीएस की Gaming इसके अंदर कर सकते हो, आपको कोई ज्यादा शिकायत नहीं आएगी। डेफिनेटली अगर आप बहुत ज्यादा लॉन्ग टर्म में Gaming करते हो तो मैं आपको इन्फिनिक्स जीटी का टेन प्रो जो है वो रिकमेंड करूंगा। इसकी भी Gaming काफी अच्छी है, मेरे को ऐसा कहीं मेजर शिकायत देखने को नहीं मिली यहाँ पर, ठीक है। बाकी अगर आप लोग डेडिकेटेड गेमर हो तो भाई डेडिकेटेड Gaming चैनल्स के आप लोग वीडियोस देख सकते हो, मैं आपको सजेस्ट करूंगा। मेरे हिसाब से ऐसा Gaming में मेरे को ऐसा कोई शिकायत देखने को मिला। इसका जो Smoothness है वन फोर्टी फोर हर्ट्ज एकदम जबरदस्त है भाई, काफी स्मूथ है। बट इसके Software में थोड़ी सी कमियां हैं, वो मैं आपको Software पार्ट में बताऊंगा। लेकिन Smoothness मेरे को काफी अच्छा लगा भाई, काफी जगह पे ऑलमोस्ट हर जगह पे ये वन फोर्टी फोर हर्ट्ज मेंटेन करता है और काफी स्मूथ चलता है, सिवाय यूट्यूब के। वो भी एक बहुत बड़ा तकलीफ है, वो भी मैं आपको Software पार्ट में बताता हूँ। अब Software की बात कर ही रहा हूँ तो भाई इसके अंदर एक्सओएस थर्टीन पॉइंट वन आता है। भाई ये Software काफी अच्छा है, काफी ज्यादा अच्छा है, लेकिन यूआई अभी भी भाई थोड़ा सा और बेटर हो सकता है फॉर श्योर। क्यों मालूम है? क्योंकि देखो, देखो ऐसा Smoothness देखो काफी अच्छी है ना, वन ट्वेंटी हर्ट्ज है, वन फोर्टी फोर हर्ट्ज है। बट जैसे मैंने इसके अंदर नोवा लॉन्चर डाउनलोड किया एंड इसकी Smoothness देखो भाई साहब, look at the smoothness guys, Nova launcher की कितना ज्यादा स्मूथ है। तो मतलब इनका जो यूआई है वो नोवा लॉन्चर जितना स्मूथ भी नहीं है। एंड यहाँ का जो एनिमेशन वगैरह है इस लॉन्चर का वो भी काफी जबरदस्त है, जैसे आप लोग देख रहे हो। ये थोड़ा सा Smoothness में ना काम करने की जरूरत है, जैसे स्पेशली ये वाले मूवमेंट पे जब ऐप ड्रॉर खुलता है तो पूरा एकदम ब्लर होता है स्क्रीन, फिर उसके बाद अचानक से ऐप ड्रॉर अपीयर होता है। तो मैं ये चीज डेफिनेटली बोलूंगा कि भाई यहाँ पर थोड़ा सा और, हालांकि पहले के कंपेरिजन में अगर आप एक साल पहले का कोई भी इन्फिनिक्स का फोन चलाते और इससे चलाते आपको भरोसा ही नहीं होता, इतना ज्यादा इंप्रूव कर दिया इन लोगों ने, तो मेरे को बहुत ज्यादा अच्छा लगा। लेकिन फिर भी ऊपर का जो टेन परसेंट है ना वो और अगर थोड़ा सा बेटर हो जाएगा ना तो मेरे लिए भाई बहुत जबरदस्त चीज हो जाएगी। मेरे को तो काफी अच्छा लगता है। हालांकि इसके अंदर Software अपडेट का जो है वो एक, एक मेजर अपडेट एंड दो साल के Security अपडेट का है। अब इसके अंदर प्रॉब्लम बताऊं मैं आपको, अभी ये देखो मैं इधर पे दिखाता हूँ, मैं स्क्रीनशॉट लेके रखा हूँ उसके लिए। अभी दो तीन दिन पहले की बात है, ये वाला अपडेट आया था मेरे को। ये अपडेट पे करने से पहले फोन इतना ज्यादा फास्ट था, इतना ज्यादा स्मूथ था कि कोई हद नहीं है, मतलब फ्लैगशिप लेवल फील होता था, एकदम जबरदस्त। यूट्यूब वगैरह है ये भी वन फोर्टी फोर हर्ट्ज पे चलता था, बहुत ही ज्यादा स्मूथ एक्सपीरियंस था भाई, हर जगह कोई भी बग नहीं, कुछ नहीं। भाई ये अपडेट पे करने के बाद में यूट्यूब जो एप्लीकेशन है इसको ऐसा कर दिया कि भाई ये अब सिक्सटी हर्ट्ज पे ही चलता है। तो ये एक बहुत बड़ा मेरे को दिक्कत लगा कि अपडेट होने के बाद में थोड़ी सी चीजें खराब हुई है, तो डेफिनेटली इसको अपडेट करने के बाद सही करने की जरूरत है इस चीज को। लेकिन मेरे हिसाब से वो चीज सही हो जाएगी। जैसे अपडेट से पहले कितना अच्छा था तो वो चीज अगर अपडेट के वापस अपडेट एक आना चाहिए और वो चीजें सही हो जाना चाहिए। लेकिन ऐसा मैं कुछ बोलूंगा नहीं कि डील ब्रेकर कुछ हुआ है, लेकिन अपडेट से पहले तो भाई बहुत ही ज्यादा सुपर्ब था, बहुत ही ज्यादा। अभी थोड़ी सी चीजें खराब हुई हैं यहाँ पर, जैसे कि अगर आप 5G पे कंटिन्यूसली यूज करते हो तो फोन हल्का फुल्का हीट होने लगता है पीछे के साइड में। ओवर हीटिंग नहीं है लेकिन हल्का फुल्का आपको लगेगा कि हाँ गर्म हो रहा है। स्पेशली जैसे मैंने ये फोन को बिना कवर के इस्तेमाल किया, फर्स्ट टाइम मैंने कोई फोन बिना कवर के इस्तेमाल किया, क्योंकि इसका जो लेदर बैक है भाई फील जबरदस्त देता है, और बिना कवर के इस्तेमाल करने के साथ भाई दिक्कत ये हो जाती है कहीं गिरता है तो बड़ा दुख होता है। और ये फोन सच में गिर गया, मतलब मेरे से यूजुअली फोन कभी गिरता ही नहीं है, और इसी चक्कर में इसी कॉन्फिडेंस से मैंने मस्त बिना कवर के इसको इस्तेमाल किया, लेकिन थोड़ा सा मेरी जेब ना नीचे से फट गई थी आई थिंक सो, इसकी वजह से जैसे मैंने इसको जेब में रखा और ये नीचे से गिर गया। तो हे भाई यहाँ पर देखो हल्का सा डेंट आ गया है, लेकिन कुछ फोन को हुआ नहीं क्योंकि इसके ऊपर स्क्रीन गार्ड भी नहीं है, इसके अंदर कवर भी नहीं लगा था। उसके बाद भी फोन को कुछ नहीं हुआ, और भी दो बार गिरा, एक बार नहीं। बाकी हाँ एक चीज मैं बताना भूल गया कि भाई इसके अंदर स्क्रीन गार्ड नहीं है, तो ये जो कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास की फाइव की प्रोटेक्शन है, इसकी प्रोटेक्शन देख लो भाई। स्क्रैचेस मतलब मेरे यूसेज में मेरे को ऐसा कुछ मेजर स्क्रैचेस देखने को मिले, हल्के फुल्के माइनर स्क्रैचेस यहाँ पर आए हुए हैं। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि स्क्रीन गार्ड लगवा लो तो ज्यादा बेटर है। हालांकि टूटता नहीं है बट स्क्रैचेस हल्के फुल्के आएंगे इसके ऊपर। आगे बढ़ू कैमरास की तरफ, वो यहाँ पे बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है भाई। इसमें 108 मेगापिक्सल का मेन कैमरा है, 13 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा आता है और 2 मेगापिक्सल ऐसे टाइम पास के लिए दिया हुआ है मैक्रो वगैरह। फ्रंट में 50 मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर आता है। ट्रस्ट मी इस प्राइस रेंज में one of the best camera smartphone है। मैंने सोचा था भाई आईकू के लेवल का नहीं होगा, लेकिन भाई आईकू के लेवल का कैमरा, बाय the way इसके साथ में डिटेल्ड कंपैरिजन आने वाला है तो उसके लिए वेट करो भाई। बहुत बेहतरीन, मतलब दिमाग में ना एक इन्फिनिक्स की इमेज बनी हुई थी कि भाई इन्फिनिक्स इतना ज्यादा प्रीमियम कैमरा वगैरह नहीं दे सकता, बट ये फोन ने वो चीज को तोड़ा है भाई मेरे। बहुत ही बेहतरीन क्वालिटी का कैमरा आता है, जैसे आप लोग देख रहे हो भाई फोटोज वगैरह देखो, क्या बेहतरीन क्वालिटी की फोटोज देता है भाई ये फोन। डे लाइट में तो भाई एकदम तगड़ी फोटोज देता है। Even in the low lighting scenarios आपको ऐसा लगेगा नहीं कि भाई ऐसा कुछ प्रॉब्लम है। और इवन फोर के वीडियोस देखो लो लाइट में, मतलब ये अभी गाड़ी हम टेस्ट कर रहे हैं, इसकी भी वीडियो आने वाली है बाय the way अपने कार चैनल पे। मेन कार की वीडियो है जो मेरी पर्सनल कार थी एकॉर्ड, उसकी वीडियो भी मैंने डाल दिया इधर आई कार्ड में भी लिंक दे दूंगा आपको, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। सारी चीजें उस वीडियो में मैंने डिस्कस करी है, तो आप लोग जाके चेकआउट कर सकते हो। बाकी ये कार की मैं टेस्टिंग कर रहा हूँ अभी फिलहाल, एमजी की कॉमेट, तो इसकी वीडियो मैंने कल रात में इस फोन से बनाई है भाई। ये फोन से मतलब ये एक पच्चीस हजार के नीचे का फोन है और उसके बाद आप ये वीडियो देखो, आप जैसे वीडियो देख रहे हो भाई मेरे हिसाब से काफी बढ़िया वीडियो है। फोर के पे है, अगर इसको टेन एट करूंगा तो डेफिनेटली इसकी ई I S और बढ़ जाएगी, बट फोर के के हिसाब से लो लाइट के हिसाब से मेरे को तो काफी सही लगी। What do you think? बाकी अल्ट्रा वाइड की फोटोज भी देख लो, मेरे हिसाब से भाई जो प्राइस में वो प्राइस में अल्ट्रा वाइड मिलना ही बड़ी बात है। यहाँ पर अल्ट्रा वाइड के साथ में अच्छे क्वालिटी का अल्ट्रा वाइड है, काफी जबरदस्त चीज लगी मेरे को यहाँ पर। बाकी यहाँ पर पचास मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर देखने को मिल जाता है, जिसकी क्वालिटी भाई काफी बढ़िया है, आपको कोई मेजर शिकायत नहीं आएगी। But this is not the main thing कि भाई खाली आप फ्रंट फेसिंग कैमरे के लिए फोन को लो, ऐसा कुछ नहीं है। फ्रंट फेसिंग कैमरा भी इसका बहुत अच्छा है, आपको कोई शिकायत नहीं आएगी फ्रंट फेसिंग कैमरे से। मेरे को बढ़िया लगा, इसकी वीडियो क्वालिटी भी अच्छी है। हालांकि फोर के पे ई I S उतना अच्छे से काम नहीं करता, मैंने देखा वीडियो के मामले में, बट टेन एटी पे ई I S काम करता है अच्छे से, तो ये आप लोग देख लेना। बाकी सो ओवरऑल कैमराज मेरे को अच्छे लगे भाई, डेफिनेटली कोई मेरे को ऐसा मेजर इधर पे शिकायत देखने को मिली। Battery Life की बात करूं तो यहाँ पर I am not that happy. पांच हजार एम एच की बैटरी है और सिक्सटी एट वाट की फास्ट Charging है। फास्ट Charging जबरदस्त है, अस्सी परसेंट जो है फोन सिर्फ और सिर्फ आधे घंटे में चार्ज होता है, वो सब मस्त है, फास्ट Charging में दिक्कत नहीं है। लेकिन जो इसकी बैटरी ऑप्टिमाइजेशन है वो उतनी जबरदस्त मेरे को लगी नहीं। देखो फर्स्ट डे मैंने यूज किया एकदम वन परसेंट तक के Charging मैंने खींची एंड ज्यादा यूज भी नहीं था उस दिन, सबसे ज्यादा यूट्यूब भी देखा। उसके बाद सेकंड टाइम पे थोड़ा यूज किया ज्यादा तो पांच घंटे का चौबीस मिनट। वैसे फर्स्ट डे पे seven hour thirty nine minute की Battery Life मेरे को मिली थी। फिर second day five hour twenty four minutes, third day देखो five hour fifty two minutes, फिर five hour thirty six minute, उसके बाद फाइव आवर ट्वेंटी फोर मिनट्स। तो मतलब ऐसा है कि भाई लगभग साढ़े पांच घंटे के आसपास का स्क्रीन ऑन टाइम मिल रहा है और ये एक पांच हजार एम एच की बैटरी वाला फोन है। तो यहाँ पर जैसे मैंने वन फोर्टी फोर हर्ट्ज भी करके रखा है, तो ये एक चीज डेफिनेटली बोलूंगा कि भाई बैटरी खा रही है, बट यहाँ पर थोड़ी सी और बेटर बैटरी की जा सकती है। इसके अंदर अप्रोक्सीमेटली साढ़े छह सात घंटे का स्क्रीन ऑन टाइम मिले ना तो बहुत जबरदस्त है। लेकिन ऐसा नहीं बोलूंगा कि Battery Life में बहुत ज्यादा कोई शिकायत है भाई, एक दिन की Battery Life मिल जाएगी। यूजुअली पांच हजार एम एच बैटरी में ऐसा होता है कि आपको डेढ़ दिन की Battery Life आराम से मिल जाती है, लेकिन यहाँ पर एक दिन की Battery Life आपको आराम से मिल जाएगी अगर आप लोग हैवी यूजर हो मेरे तरह। लेकिन अगर आप लोग थोड़े मीडियम टाइप के यूजर हो, बहुत ज्यादा फोन को यूज नहीं करते हो ना, तो आप लोग को एक दिन से डेढ़ दिन की Battery Life भी मिल सकती है। लेकिन यहाँ पर ना जो अदर फाइव थाउजेंड एम एच वाले फोन है उनके जितना एफिशिएंट नहीं है ये फोन, उतना ज्यादा Battery Life यहाँ पर आपको एक्सपेक्ट मत करना। मैं इसका बैटरी मेरे को ऐसा लगा जैसे चार हजार पांच सौ एम एच का है मेरे यूसेज में, मेरे को ऐसा लगा। उसके अलावा तो भाई सॉर्टेड है, लेकिन ये ऑप्टिमाइजेशन का इशू है because optimise करके इसकी बैटरी को और बढ़ाया जा सकता है फॉर श्योर। बाकी Sound वगैरह की बात करूँ तो स्टीरियो स्पीकर्स आते हैं, उसमें भी मेरे को कोई शिकायत देखने को नहीं मिली, काफी बढ़िया क्वालिटी के स्पीकर्स हैं, आपको मजा आएगा, मतलब आपको कोई शिकायत नहीं आएगी। बाकी Haptics भी डिसेंट ही है, एवरेज ही बोलूंगा, बहुत ज्यादा अच्छे नहीं लगे। इसके जो इनका खुद का कीबोर्ड आता है उसका Haptics तो बहुत ही बेकार है भाई, उसको तुरंत चेंज करो, जी बोर्ड डालो, जी बोर्ड के Haptics is far better. भाई ये जी बोर्ड ही मैं यूज करता हूँ तो इसके Haptics तो थोड़े बेटर है कंपेयर टू जो उनका ओरिजिनल वो है कीबोर्ड। Network वगैरह की बात करूँ तो भाई इसके अंदर फोर जी है, five G, V O L T, V O WiFi, V O five G भी आता है इसके अंदर, जो मेरे को काफी क्रेजी देखने को मिला। लाइक वीओ फाइव जी भाई ये प्राइस में यूजुअली देखने नहीं मिलता है, मैंने सुना ही नहीं ये प्राइस में, क्या कोई फोन में मैंने नहीं देखा है, इन्फिनिक्स के फोन में ये वीओ फाइव जी, ये जबरदस्त चीज लगी मेरे को, ठीक है। देखो इधर पे भी वीओ फाइव जी का सिंबल आ ही रहा होगा ऊपर की साइड में, देखो तो ये चीज जबरदस्त है। कॉल क्वालिटी सुपर्ब है, ईयरपीस का Sound अच्छा है, माइक का पिकअप भी बहुत बेहतरीन है, ईयरपीस का सारी चीजें इसमें मतलब बेसिक चीजें अच्छी है। इसके अंदर इनका खुद का जो डायलर है वो आता है, तो मतलब आप लोग ऑटोमेटिकली कॉल रिकॉर्ड कर सकते हो बिना सामने वाले को इन्फॉर्म किए। ये भी एक बहुत बेहतरीन चीज है इस फोन के अंदर, ठीक है। लेकिन अगर मैं आपको कुछ दिखाऊं यहाँ पर, देखो अभी ये चालू है फोन, अभी जैसा मैं हाथ रखता हूँ तो हम परफेक्ट स्क्रीन बंद हो गई, ठीक है। प्रॉक्सिमिटी सेंसर एकदम परफेक्टली काम कर रहा है, लेकिन देखो वाह, वीडियो में नहीं समझ, वीडियो में नहीं हो रहा, बट यूजुअली क्या होता है ऐसा लगा के रखता हूँ ना, कभी कभी अचानक से स्क्रीन जल जाती है। Security की बात करूँ तो फेस एंड फिंगरप्रिंट स्कैनर है, फेस अनलॉक भाई बहुत ही ज्यादा फास्ट है यहाँ पर। और जो लेटेस्ट वाला अपडेट आया है उसके अंदर भाई इन लोग ने डायनेमिक आइलैंड्स के भी कुछ फीचर ऐड कर दिए जो एप्पल के अंदर आता है। जैसे आप लोग कैसा ये डायनेमिक आइलैंड का टाइप का फीचर है यहाँ पे, मस्त दिख रहा ना ये भी। और अगर जैसे मैंने अनलॉक किया तो मस्त एकदम ओपन होके आएंगे, तो मस्त लगा ये डायनेमिक आइलैंड का फीचर अच्छा लगा, थोड़ा सा नाइस टच है ये चीज है। बाकी फिंगरप्रिंट स्कैनर भी देखने को मिलता है यहाँ पर नीचे आपको, और उसकी स्पीड भी काफी ज्यादा फास्ट है, काफी एक्यूरेट है, काफी रिलायबल है, एक बार फेल नहीं हुआ, मेरे को ये चीज बहुत अच्छी लगी, ठीक है। ये प्राइस रेंज के अंदर आपको ये फोन देखने को मिलता है, iQOO Z7 Pro देखने को मिलता है, और एक दो फोन देखने को मिल जाते हैं Realme Narzo 60 वगैरह। मैं अगर आज से आप मेरे को एक साल पहले पूछते ना तो मैं डेफिनेटली आईकू या रियलमी आपको सजेस्ट करता कि भाई उसमें ज्यादा बेटर Software एक्सपीरियंस है, ज्यादा बेटर हार्डवेयर है, बट यहाँ पर हार्डवेयर डेफिनेटली इसका ज्यादा बेटर है एंड Software एक्सपीरियंस भी ऑलमोस्ट एट पार है। बहुत अगर होगा तो लाइक एक दो परसेंट नीचे होगा उनसे, लेकिन भाई almost at par software experience है, मेरे को बहुत जबरदस्त लगा। हालांकि जो आईक्यू है उसके अंदर दो साल का Software अपडेट मिलेगा और जो रियलमी है उसमें भी शायद से दो साल का Software अपडेट है, लेकिन इसके अंदर एक ही साल का। ये एक बड़ा कॉन है इस फोन का। मेरे को अभी इसका Software एक्सपीरियंस काफी अच्छा लगा है, मैं डेफिनेटली इस फोन को वो लेवल पर रख सकता हूँ, मेरे को काफी जबरदस्त लगा, ठीक है। सो ओवरऑल अगर बात की जाए तो डेफिनेट मेरी तरफ से रिकमेंडेशन है भाई, आपको पच्चीस हजार रुपए का फोन है, उसके अंदर आपको बारह जीबी रैम दो सौ छप्पन जीबी स्टोरेज देखने को मिलता है। लेकिन अगर आप लोग दो हजार रुपए का मतलब उसमें क्रेडिट कार्ड का डिस्काउंट है, वो डिस्काउंट लगाने के बाद में तेईस हजार रुपए मिलेगा। तेईस हजार में आपको बारह जीबी रैम दो सौ छप्पन जीबी स्टोरेज के साथ में ये एकदम जबरदस्त फोन देखने को मिल रहा है। एंड मैं जब ये फोन को किसी को देता हूँ हाथ में, उसको चलाने के लिए देता हूँ, बताओ पूछता हूँ गैस करो कितना है, भाई कोई पचास हजार चालीस हजार से नीचे गैस ही नहीं करता है, इतना प्रीमियम लगता है फोन। तो तेईस हजार में मेरे हिसाब से बहुत बेहतरीन फोन बनाया है इन्फिनिक्स ने, full recommendation from my side. हालांकि जो मैंने चीजें बताई छोटी मोटी, अगर वो और अपग्रेड कर देवे, चीजें चेंज कर देवे ना और अच्छी कर देवे तो भाई बहुत ज्यादा अच्छा रहेगा। लेकिन यहाँ पर इस प्राइस रेंज में one of the best phone है, फॉर श्योर आप लोग डेफिनेटली चेकआउट कर सकते हो। ये जो फुल रिव्यू है भाई मेरा खुद का टेस्टिंग के साथ में है, कुछ भी यहाँ पे स्पॉन्सर्ड नहीं, कुछ नहीं है, ठीक है। जो भी मैंने टेस्ट करा है, जितना ही मैंने यूज करा है, उतना मैंने आपको बताया। बाकी इतना ही था इस वीडियो में। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको हमारे एफर्ट्स पसंद आते हैं गाइस तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो, एंड सब्सक्राइब तो कर ही दो भाई, ये इंपॉर्टेंट है। बाकी अपना सेकंड चैनल जो है जिसपे अपने को कार वगैरह की वीडियोस देखने को मिलेगी, बाइक्स की वीडियोस देखने को मिलेगी, अभी मेरी जो न्यू बाइक है उसकी भी वीडियो मैं बनाने वाला हूँ वहाँ पे, तो आप लोग डेफिनेटली वो चैनल भी चेकआउट कर सकते हो, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया हूँ। बाकी इतना ही था, thank you so much for watching this video guys, bye bye.